नमस्कार, आप सभी का BYJU'S Government Exams Prep में बहुत स्वागत है। आज के इस सत्र में हम द हिंदू समाचार पत्र में 22 मार्च 2021 को प्रकाशित प्रमुख समाचारों और आलेखों का विश्लेषण करेंगे। यह सत्र सिविल सेवा, प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों के लिए ही लाभदायक है। आइए स्टूडेंट्स, सत्र को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि आज के सत्र में किन-किन विषयों पर हम लोग चर्चा करेंगे। देखिए, सबसे पहले तो हम लोग प्रारंभिक परीक्षा अभ्यास प्रश्नों के उत्तरों को देखेंगे। इसके बाद में ईरान परमाणु समझौता और अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी, यहाँ पर कुछ डेवलपमेंट हुए हैं, उनकी भी चर्चा हम लोग करेंगे। भारतीय अर्थव्यवस्था, आघातों के प्रति सहनशीलता और निवेश, मतलब भारतीय अर्थव्यवस्था का एक नया कलेवर, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके बाद वाहन स्क्रैपिंग नीति की बहुत चर्चा हो रही है, आज इस पर आलेख भी है तो इसकी बात करने का मौका भी मिलेगा। एक बहुत अच्छा सामाजिक मुद्दा भी आज हम लोग देखेंगे, अवैतनिक कार्य और महिलाएं, कि हमारे घरों में जो महिलाएं हैं वो जो काम करती हैं उसको हम लोग किसी किस्म के वैतनिक कार्य की निगाह से नहीं देखते हैं, वहां किसी सैलरी या वेतन की बात नहीं होती है। तो इस संदर्भ में कई सारे आयाम हैं जिनकी आज बात करने का मौका मिलेगा। इसके अतिरिक्त भारत म्यांमार सीमा, फिर दक्षिणी चीन सागर, जहां पर चीन लगातार अपने पड़ोसियों के लिए असहज स्थिति पैदा करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। फिर हम लोग मुरिया जनजाति की बात करेंगे। इसके पश्चात प्रारंभिक परीक्षा अभ्यास प्रश्न और फिर मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न और इससे जो जुड़ी हुई संरचना के मुद्दे होंगे कि उत्तर को कैसे लिखना है, इस संदर्भ में भी बात करेंगे। आइए स्टूडेंट्स, सत्र को आगे बढ़ाते हैं। कल जो है रविवार था और रविवार को हम आप लोगों से जो प्रश्न पूछते हैं उनका संबंध स्टैटिक विषयों के साथ में होता है। कल पर्यावरण के संदर्भ में 10 प्रश्न आप लोगों के सामने रखे गए थे। आज मौका है उनके उत्तरों को देखने का। पहले प्रश्न की अगर हम लोग बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर दोनों ही कथन सत्य हो जाते हैं। तो आप लोगों को थोड़ा यहाँ पर पढ़ने की आवश्यकता रहती है। जैव मंडल, स्थल मंडल, जल मंडल, फिर जैविक घटक, अजैविक घटक, ये सब किस तरीके से होते हैं, तो इस पर आप लोग अपना अध्ययन ठीक से करेंगे। इसका जवाब मैंने बता दिया आपको। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित हैं? केचुआ, अपमार्जक, गिद्ध, अपघटक, फफूंद, अपर्दाहारी। इसका सही जवाब है इनमें से कोई भी नहीं। आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से। क्वेश्चन नंबर तीन है हमारे सामने। एक पारिस्थितिकी तंत्र में एक फूल वाले पौधे को एक इल्ली द्वारा खाया जा रहा है जिसे एक मेंढक द्वारा खाया जाता है।
मेंढक का शिकार एक सांप द्वारा किया जाता है, जिसे एक उच्च शिकारी जैसे चील द्वारा खाया जाता है। खाने की यह प्रक्रिया किस प्रकार की खाद्य श्रृंखला को प्रदर्शित करती है? तो कल हम चर्चा कर चुके हैं, इसका सही जवाब है चराई खाद्य श्रृंखला से ये संबंधित है। आगे देखते हैं स्टूडेंट्स, काले भालू के निम्नलिखित कार्यों में से किसे इसके पारिस्थितिक निकेत के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है? अब देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो आपका परंपरागत अध्ययन है वो जब तक मजबूत नहीं होगा आप इस काम को नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि पारिस्थितिक निकेत क्या होता है। आप लोग इस बात को ध्यान रखेंगे, किसी भी क्षेत्र का जो एक पारिस्थितिकी तंत्र होता है उसके अंदर में अनेक प्रकार के जीव जंतु रहते हैं और हर एक जीव जंतु की अपनी आवश्यकताएं होती हैं, चाहे वो भोजन की आवश्यकता हो, चाहे वो अन्य जीवों के साथ में क्रिया प्रतिक्रिया हो। तो वो जो एक जीव जंतु का एक संपूर्ण पारिस्थितिकी तंत्र के अंदर में वर्गीकृत या विशेषीकृत जो क्षेत्र होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? पारिस्थितिकी निकेत कहते हैं। मैं एक चित्र के माध्यम से आपको बताता हूं। मान लीजिए कि ये किसी क्षेत्र का एक पारिस्थितिकी तंत्र है और इसके अंदर में अलग-अलग जीव हैं। मान लीजिए कि ये एक जीव है एक्स, ये एक जीव है वाई, ये एक जीव है जेड। तो अब यहां पर है क्या चीज कि इस पारिस्थितिकी तंत्र के अंदर में इस जीव एक्स का जो अपना विशेषीकृत क्षेत्र होगा वो क्या कहलाएगा? पारिस्थितिकी निकेत कहलाएगा, जिसके अंदर में इसकी जो भोजन की आवश्यकताएं हैं वो होंगी, जो आवास की आवश्यकताएं हैं वो होंगी, अन्य जीवों के साथ क्रिया प्रतिक्रिया है वो सब इस निकेत के साथ में संबंधित होगा। समझ में आ गया होगा आप लोगों को इसके बारे में। तो अगर हम लोग इस प्रश्न की बात करें तो यहाँ पर ये तीनों ही कथन सही हो जाते हैं, डी इसका सही जवाब है। आइए आगे बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से कौन जैव आवर्धक नहीं है? ध्यान रखेंगे जैव आवर्धक नहीं है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जैव आवर्धक जो होते हैं विषाक्त तत्व होते हैं, विषैले पदार्थ होते हैं, जो किसी खाद्य श्रृंखला के अंदर में जब आ जाते हैं तो धीरे-धीरे जो उच्च स्तर पर जीव होते हैं उनके अंदर में ये बढ़ते जाते हैं और धीरे-धीरे समय के साथ में जो उच्च स्तर पर जीव मौजूद होते हैं खाद्य श्रृंखला में उनके स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचता है। तो यहाँ पर पारा, साइनाइड, कैडमियम जो है ये जैव आवर्धक है और हाइड्रोजन जो है ये नहीं है। सही जवाब यही हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन पारा विषाक्तता के प्रत्यक्ष प्रमाण है? फैक्चुअल क्वेश्चन हो जाता है एक हद तक, इसमें तीनों ही सही है। इसमें आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सात है हमारे सामने, जैव भूरासायनिक चक्रों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
कल चर्चा हम लोग कर ही चुके हैं इस बारे में, तो मैं आज आप लोगों को इसका जवाब बता देता हूं कि इसमें कथन संख्या दो जो है ये गलत है, एक और तीन जो है इसका सही है, क्योंकि ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन जो है इनकी आवश्यकता एक पर्याप्त मात्रा में होती है, अधिक मात्रा में होती है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या आठ है हमारे सामने, भूवैज्ञानिक प्रक्रिया जिसे उत्थान कहा जाता है, निम्न में से किस जैव भू रासायनिक चक्र में प्रमुख भूमिका निभाती है? जवाब है इसका फास्फोरस चक्र, और ये बड़ी अच्छी जो है प्रक्रिया है। मैं थोड़ा सा परिचय आपको देना चाहूंगा इसके बारे में। स्टूडेंट्स, होता क्या है, जो फास्फोरस होता है ये पानी में आसानी से घुल जाता है। अब ऐसे में है क्या कि समुद्र के अंदर में एक अच्छी खासी मात्रा हो जाती है इसकी। अब समुद्र के अंदर में जो फास्फोरस जमा हो जाता है, जो प्राकृतिक प्रक्रियाएं होती हैं, उत्थान की प्रक्रिया, समुद्र का हिस्सा अगर किन्हीं कारणों जो है वो ऊपर की तरफ उठ आता है, तो ऐसे में समुद्र के अंदर में जो फास्फोरस था अब वो स्थल का हिस्सा बन जाता है, और इसी को हम लोग उत्थान की प्रक्रिया कह देते हैं। तो समझ में आ गया होगा आप लोगों को कि समुद्र के अंदर जो फास्फोरस इकट्ठा होता है और भौगोलिक प्रक्रियाओं के माध्यम से, प्राकृतिक प्रक्रियाओं के माध्यम से जब वो स्थल का भाग बन जाता है, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, उत्थान कहते हैं। और इसका संबंध किससे है, फास्फोरस चक्र के साथ। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या नौ है हमारे सामने, पारिस्थितिकी अनुक्रमण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो सबसे पहले तो आप इस शब्द का अर्थ पर ध्यान देंगे। शब्द का अर्थ जो है कि मान लीजिए कहीं पर एक बंजर भूमि है और वहां पर धीरे धीरे पारिस्थितिकी तंत्र का विकास हो रहा है। तो अब इसमें होता क्या है कि इस विकास की प्रक्रिया में अलग-अलग समय में अलग-अलग प्रजातियों का विकास होता है यहाँ पर। तो अब यहाँ पर है क्या कि पहला कथन आपका ठीक है, आपका तीसरा कथन भी ठीक है, लेकिन दूसरा वाला जो कथन है यहाँ पर वो आपका गलत हो जाता है। क्यों गलत है? क्योंकि यहाँ पर है क्या चीज कि जो सबसे अंतिम में जो समुदाय यहाँ पर हमें दिखाई पड़ता है उसे हम लोग चरम समुदाय कहते हैं। क्या कहते हैं? ठीक है, तो अब यहाँ पर है क्या चीज, क्रमिक चरण की अगर हम लोग बात करें तो हर एक चरण के जो बाद का चरण होता है वो क्रमिक चरण ही होता है, लेकिन जो अंत में आता है वो चरम है। तो मैंने इसको आपको समझा दिया है, ध्यान रखेंगे। तीसरे वाले कथन की अगर मैं बात करूं आप लोगों से, तो मान लीजिए मैंने बंजर भूमि का उदाहरण आपको दिया था, तो वहां पर प्राथमिक अनुक्रमण हो गया, उसके बाद कोई दुर्घटना घट गई, कोई प्राकृतिक आपदा आ गई, तो पहले चरण में जिन प्रजातियों का विकास हुआ अब वो समाप्त हो गई। लेकिन अब जब दूसरे चरण में यहाँ प्रजातियों का विकास आरंभ होगा तो यहाँ एक बड़ी खास बात होगी कि इसकी जो गति होगी वो तीव्र होगी, क्योंकि एक आधार तो थोड़ा बहुत तो मिलेगा द्वितीयक अनुक्रमण को। तो ध्यान रखना, प्राथमिक अनुक्रमण उसकी रफ्तार धीमी होती है, लेकिन द्वितीयक अनुक्रमण जब होता है उसकी रफ्तार तीव्र होती है। ठीक है, आप लोग जो आपका कन्वेंशनल स्टडी है, जो सब्जेक्ट की स्टडी है, उस पर अच्छे से ध्यान रखिए। ये जो यहाँ पर टर्म जो आप लोगों के सामने आ रहे हैं, टेक्निकल टर्म्स आ रहे हैं, इनको आपको बहुत बढ़िया से पढ़ना है और तभी आप इन प्रश्नों को करने में सक्षम हो पाएंगे। तो ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे बढ़ते हैं। एक प्रजाति की जैविक क्षमता किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? तो फैक्चुअल क्वेश्चन हो जाता है और इसमें जो है चारों ही जवाब सही हो जाते हैं, उपरोक्त सभी इसका जवाब है। स्टूडेंट्स आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा जो पहला आलेख है आज का, इसको पेज संख्या 9 से लिया गया है। G S two I R के साथ में इसको हम लोग जोड़ेंगे। Iran deal could be rescued by the IAEA. मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहूंगा कि P five plus one मतलब कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के 5 स्थायी सदस्य और एक मतलब कौन, जर्मनी, इनके माध्यम से ईरान के साथ में एक डील हुई थी जेसीपीओए कि ईरान जो है अपने जो संसाधन है परमाणु बम को विकसित करने के लिए यूरेनियम का जो संवर्धन है वो एक तय सीमा से अधिक नहीं करेगा और अपनी परमाणु क्षमता का प्रयोग शांति के कार्यों के लिए ही करेगा। तो अब यहां पर हम लोग लगातार इस बात को देख रहे हैं, कई बारी हमारे इन सत्रों में भी आप लोगों से चर्चाएं विस्तार में की जा चुकी हैं इस डील के बारे में। अब आज मैं आप लोगों को इसी डील से जुड़ा हुआ एक छोटा सा लेकिन बहुत महत्वपूर्ण पहलू बताऊंगा, और वो पहलू क्या होगा, IAEA से जुड़ा हुआ कि अंतरराष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी जो है वो यहां पर क्या योगदान कर सकती है और किस तरीके से इस डील को बचाने में ये अपना सहयोग कर सकती है। और इसके अलावा जो परमाणु अप्रसार संधि है एनपीटी, इस संदर्भ में IAEA क्या योगदान कर सकती है। तो आइए आरंभ करते हैं, इसको देखते हैं जरा। देखिए, ईरान परमाणु समझौते को अब अंतरराष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी द्वारा बचाया जा सकता है। अंतरराष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी को जेसीपीओए का एक विकल्प खोजना चाहिए। आगे बढ़ते हैं जरा। अब ईरान की अगर हम आंतरिक स्थिति की बात करें तो वो बड़ी ध्यान देने लायक है। ईरान की विदेश नीति के अंदर में पिछले करीब एक डेढ़ साल के अंदर में इस बात को लगातार दिखाया जाना शुरू किया गया कि अगर हम परमाणु हथियार बना लेते हैं तो हम अपनी सभी समस्याओं का समाधान कर लेते हैं, एक प्रकार से रामबाण इलाज हो जाएगा परमाणु हथियार। और ये जो मुखरता है ईरान की विदेश नीति में, ये हमें क्यों दिखाई पड़ी? इसका कारण था अमेरिका के अंदर में जो भूतपूर्व ट्रंप प्रशासन था, वो लगातार ईरान को प्रतिबंधों की धमकी देता हुआ आगे बढ़ रहा था। जेसीपीओए को नकार दिया था ट्रंप प्रशासन ने। तो अब यहाँ पर एक बात कही जाती है कि अगर किसी राष्ट्र को भयभीत कर दिया जाएगा तो निश्चित रूप से उसका जो व्यवहार है वो बदल जाएगा। अब वो भय के अंतर्गत काम करेगा तो गलत भी कर सकता है फिर। अब यहाँ पर हम भारतीय मॉडल पर निगाह डालते हैं। भारतीय मॉडल की अगर हम बात करें तो भारत ने परमाणु अप्रसार संधि एनपीटी पर हस्ताक्षर नहीं किए हुए हैं, लेकिन फिर भी भारत बहुत एक संयमी राष्ट्र के तौर पर देखा जाता है। भारत ने हमेशा से कहा कि हम परमाणु क्षमता का, परमाणु बम का सबसे पहले प्रयोग नहीं करेंगे और अपने इस संयम को भारत ने लगातार इस प्रतिबद्धता को दिखाया। तो अब ऐसे में हुआ क्या, पूरी दुनिया के अंदर में अलग-अलग जो यूरेनियम आपूर्तिकर्ता देश हैं, हमने उनके साथ समझौते कर लिए। हमें वहाँ से यूरेनियम प्राप्त हो जाता है, हमें तकनीकी प्राप्त हो जाती है। तो ये एक किस्म का भारतीय मॉडल है जो कि बहुत संयम पर आधारित है। तो अब यहाँ पर लेखक इस बात को दिखाने का प्रयास करते हैं कि अगर ईरान को भरोसे में लेकर के भारतीय मॉडल को अपना करके कुछ काम किया जाए तो अच्छे परिणाम आ सकते हैं। यहाँ पर IAEA के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं वो भी काफी अच्छा संतुलन के साथ में काम कर रहे हैं। वो अमेरिका को समझा तो रहे हैं कि ईरान पर प्रतिबंध मत लगाइए, लेकिन वो इस बात को भी लगातार देख रहे हैं कि IAEA जो है वो अमेरिका के इशारों पर काम ना करे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब यहाँ पर हम देखेंगे IAEA और एनपीटी, इन दोनों के बीच में क्या संबंध है। तो सबसे पहले मैं आपको ये स्पष्ट कर दूँ कि IAEA जो है ये परमाणु अप्रसार संधि, न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी जो है, इसके संदर्भ में बहुत ज्यादा अधिकार नहीं रखता है। मसलन मैं आपको अगर ये बताऊँ कि ये जो संस्था है IAEA, ये किसी राष्ट्र को ये नहीं कह सकती है कि आप एनपीटी में आके शामिल हो जाइए। हाँ, लेकिन एनपीटी का जो अनुच्छेद 3 है उसके अंतर्गत उसको लागू करवाने के संदर्भ में कुछ जिम्मेदारियाँ IAEA के संदर्भ में हैं, जैसे कि परमाणु क्षमता का शांतिपूर्ण उपयोग, इसको बढ़ावा देना, इसमें जो है IAEA अपना समर्थन देता है, सहयोग करता है। इसके अलावा जो परमाणु क्षमता संपन्न राष्ट्र हैं, जो गैर परमाणु क्षमता संपन्न राष्ट्र हैं, इनके बीच एक समन्वय को स्थापित करना, तो ये सारे काम जो है IAEA देखता है। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से।
अब इतनी ज़्यादा बात हो गई IAEA की, तो अब निश्चित रूप से ये तो ज़िम्मेदारी हमारी है कि जरा इस संस्था के बारे में भी देख लिया जाए। देखिए, यह एक प्रकार का अंतरराष्ट्रीय केंद्र है, स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी, मुख्यालय वियना ऑस्ट्रिया के अंदर में है। यह एक स्वतंत्र अंतरराष्ट्रीय संगठन है जो कि संयुक्त राष्ट्र महासभा को वार्षिक रूप से रिपोर्ट करता है। इस पॉइंट पर ध्यान देना, यह पॉइंट आपको प्रीलिम्स में भी मिल सकता है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा को वार्षिक रूप से रिपोर्ट करता है। मैंने रिपीट कर दिया है, आपके लिए इस पॉइंट को महत्वपूर्ण है पॉइंट ये। अब इसके अलावा एक पॉइंट यहाँ पर और ध्यान देने लायक है कि IAEA को दुनिया भर में शांतिपूर्ण जो उपयोग है परमाणु क्षमता का, इसको बढ़ावा देने के लिए इसको नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित भी किया जा चुका है। अब आगे की राह यहाँ पर क्या हो सकती है? देखिए स्टूडेंट्स, अगर ईरान एनपीटी से बाहर निकलता है तो निश्चित रूप से ये एक अच्छा संकेत तो नहीं होगा जो हमारा पश्चिम एशिया का जो क्षेत्र है उसके लिए। मध्य पूर्व के अंदर में शक्ति संतुलन समाप्त हो जाएगा और सऊदी अरब, इजरायल और ईरान के मध्य युद्ध की स्थिति का निर्माण भी हो सकता है। इसके अतिरिक्त ईरान दुनिया भर के अंदर में तेल का एक बहुत बड़ा सप्लायर है, आपूर्ति करता है, तो ऊर्जा सुरक्षा पर भी गंभीर रूप से प्रभाव पड़ सकते हैं। अगर हम भारत की बात करें तो भारत अपने कच्चे तेल की जो आपूर्ति है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा हम ईरान से मंगाते हैं। अब ऐसे में क्या होगा, कच्चे तेल की कीमतें बढ़ेंगी। कच्चे तेल की कीमतें बढ़ने के कारण भारत का जो चालू खाता घाटा है वो बढ़ेगा और निश्चित रूप से ये हमारे देश की आर्थिक स्थिति के लिए अच्छा नहीं होगा। और कच्चा तेल अर्थव्यवस्था को कितना नुकसान पहुँचा सकता है ये हम सब लोग 1990 के आसपास बहुत बढ़िया से देख चुके हैं, जब खाड़ी संकट के समय कच्चे तेल की कीमतें आसमान छू रही थी और भारत की आर्थिक स्थिति पर बहुत नकारात्मक असर पड़े थे और उसी के बाद हमने अपनी अर्थव्यवस्था को खोला और मुक्त अर्थव्यवस्था की राह पर हम लोग चले थे। तो वो सारा एक ट्रेडिशनल स्टडी का पार्ट है, उसको आप लोगों ने देखा होगा, नहीं देखा है तो देखिए। इसके अलावा अगर हम और बात करें तो चाबहार बंदरगाह का जो क्षेत्र है, अब यहाँ पर एक तो रणनीतिक क्षेत्र हो गया कि भारत जो ग्वादर बंदरगाह का क्षेत्र है पाकिस्तान के अंदर में जिसे चीन विकसित कर रहा है, उसे प्रतिसंतुलित करने के लिए ईरान में भारत ने बहुत निवेश किया है। इसके अलावा अफगानिस्तान से भी जमीन के रास्ते संपर्क स्थापित करके भारत जो मध्य एशिया के क्षेत्र हैं वहाँ तक अपनी पहुँच बनाना चाहता है। तो अगर इस क्षेत्र में कुछ भी अस्थिरता होती है तो आप आसान भाषा में समझिए कि भारत के हित गंभीर रूप से प्रभावित होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, हमारी भी निगाहें होंगी इस सब पूरी वस्तुस्थिति के ऊपर में। अगला मुद्दा देखते हैं स्टूडेंट्स। अगला जो हमारा आलेख है पेज संख्या आठ से लिया गया है, जी एस थ्री इकोनॉमी से इसको हम लोग जोड़ लेंगे। Doubling down on a resilient India, बड़ा अच्छा आलेख बन पड़ा है और बहुत सकारात्मक है। आइए देखते हैं जरा इसको।
महामारी के बाद भारतीय अर्थव्यवस्था में एक बदलाव देखने को मिला है और लेखक कहते हैं यह बदलाव है आघातों को सहने की जो भारतीय अर्थव्यवस्था की क्षमता है, इसमें हुई है वृद्धि, ये बढ़ा है। लेखक के संदर्भ में कुछ उदाहरण प्रस्तुत करते हैं, कहते हैं कि देखिए, भारत के अंदर में जो निवेश है वो इस महामारी के दौर में भी बढ़ा है और करीब 60 बिलियन डॉलर से अधिक का एफडीआई प्राप्त करने में भारत सक्षम हो पाया है। भारत से आगे अगर हम देशों की बात करते हैं तो वो चीन और ब्राजील दिखाई पड़ते हैं, लेकिन भारत का प्रदर्शन भी अच्छा है यहाँ पर। तो अब यहाँ पर लेखक ये मुद्दा उठाते हैं हमारे सामने कि भारत के अंदर में अगर प्रमुख निवेशकों की बात करें तो फेसबुक है, गूगल है, वॉलमार्ट है, सैमसंग आदि ने बहुत अच्छा निवेश किया है। इसके अलावा लेखक बात करते हैं कि हाँ, ये एक अलग मुद्दा है कि रिलायंस जियो जो है, अधिकांश जो निवेश हमको देखने को मिला है वो रिलायंस जियो के अंदर में मिला है, क्योंकि लॉकडाउन के संदर्भ में अगर हम रिलायंस जियो को देखते हैं तो रिलायंस जियो ने बहुत सारे जो है टेक ओवर किए हैं। इन्होंने इन्होंने बहुत सारा विदेशी निवेश प्राप्त किया है अपनी इस संस्था के अंदर में। तो निश्चित रूप से भारत के अंदर में अगर अन्य संस्थाएँ भी आगे आएँगी, विदेशी निवेशकों को ऐसा लगेगा कि वहाँ पर वो और अच्छा लाभ प्राप्त कर सकते हैं, तो जैसे रिलायंस जियो को ये निवेश प्राप्त हुए हैं तो अन्य संस्थाओं को भी निवेश प्राप्त हो सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर लेखक कहते हैं कि बिल्कुल सच बात है कि जो उभरती हुई अर्थव्यवस्थाएँ होती हैं, सब कुछ अच्छा नहीं होता है। अगर वहाँ पर आप निवेश करेंगे तो कुछ निहित खतरे भी होते हैं। सबसे बड़ा खतरा होता है कि नीतियों में बदलाव। कई बार सरकारों की नीतियाँ तेजी से बदलती हैं, स्थानीय क्षेत्र पर बदलाव हो जाते हैं, राजनीतिक स्तर पर, सामाजिक स्तर पर, तो ये कुछ खतरे हैं, लेकिन इन खतरों को उठाया जाना चाहिए क्योंकि जो लाभ यहाँ पर है वो लाभ अधिक है। तो अब यहाँ पर लेखक अगले मुद्दे की तरफ जाते हैं कि ये जो अंतरराष्ट्रीय कंपनियाँ हैं वो अपने विकास के लिए भारत को इतना महत्वपूर्ण क्यों मानती हैं। इसमें लगभग चार बिंदु हैं जो ध्यान देने योग्य हैं। जैसे भारत की जनसंख्या अधिक है, धरती का हर छह में से एक व्यक्ति भारतीय है, तो इतना बड़ा बाजार तो कोई कंपनी शायद ही छोड़ना चाहेगी। हर बड़ी कंपनी जो विकास करना चाहती है उसे एक बाजार चाहिए और भारत वो बाजार मुहैया करवाता है। अगला जो मुद्दा हम लोग देखते हैं वो है बदलते भू राजनीतिक समीकरण। यहाँ विशेष रूप से हम लोग देखते हैं चीन और अमेरिका के बीच जो तनाव की स्थिति है और महामारी के दौरान जो तनाव और बढ़ा और जो वर्तमान प्रशासन है अमेरिका का वो जिस तरह से काम कर रहा है, तो अब इसमें होगा क्या? अमेरिका के जो बड़ी-बड़ी कंपनियाँ हैं जिन्होंने चीन के अंदर में निवेश कर रखा था, अब वो निवेश के लिए नए स्थानों की तलाश में है और ऐसे में भारत उनको वो जगह मुहैया करवा सकता है। तो निश्चित रूप से इन बदलते भू राजनीतिक समीकरणों का भारत को फायदा मिल सकता है।
अगर भारत अपनी नीतियों में समय के अनुसार बदलाव करता है तो हमारे निवेश की आवश्यकताएँ पूरी हो सकती हैं। आगे बढ़ते हैं। इसके अतिरिक्त भारत के अंदर में डिजिटल कनेक्टिविटी बहुत तेज़ी के साथ में बढ़ी है। खासतौर पर इस लॉकडाउन के संदर्भ में अगर हम लोग देखते हैं तो सस्ते मोबाइल उपलब्ध हैं, सस्ता मोबाइल डेटा उपलब्ध है। दुनिया में जो मोबाइल डेटा के जो रेट हैं, भारत के अंदर में सबसे सस्ते रेटों में से एक रेट भारत में है मोबाइल डेटा के। इसके अतिरिक्त एक आंकड़ा बताता है कि 500 मिलियन भारतीय अभी भी ऑफलाइन हैं, मतलब कि वो ऑनलाइन गतिविधियों से नहीं जुड़े हैं, तो इतना बड़ा बाज़ार भी है। तो निश्चित रूप से टेक दिग्गज जो हैं, बड़ी-बड़ी जो कंपनियाँ हैं, चाहे वो गूगल हो, फिर चाहे वो फेसबुक हो, ये सब के सब भारत के अंदर में निश्चित रूप से निवेश करना चाहेंगे। इसके अतिरिक्त हम लोग आगे बात करते हैं आघातों की सहनशीलता। अगर हम लोग पिछले एक साल में भारत को देखें तो कोविड 19 महामारी आई, हमने एक बहुत बड़ा लॉकडाउन देखा, एक मानवीय संकट देखा हम लोगों ने, लेकिन इसके अलावा हमने इस बात को भी देखा कि दुनिया के अंदर में वैक्सीन के निर्माण में कोविड 19 महामारी के खिलाफ में जो वैक्सीन विकसित किए गए, इन सब में भी भारत ने अपनी क्षमता का प्रदर्शन किया है। और अगर हम वर्तमान समय को देखें तो भारत बड़ी संख्या में जो वैक्सीन है उनका उत्पादन कर रहा है और अपने पड़ोसी देशों को, अन्य देशों को भी मुहैया करवा रहा है। तो ये इस बात को दिखाता है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में एक किस्म का लचीलापन विकसित हुआ है, जिसके कारण वो आघातों को सहन करने में सक्षम दिखाई पड़ रही है। यहाँ तक कि इन आघातों को सहने की जो क्षमता है वो कई सारे पश्चिमी देशों से भी बेहतर है भारत के अंदर में। तो ये सब वो बिंदु हैं जो कि भारत को एक आकर्षक निवेश स्थान के रूप में दिखाते हैं। आइए स्टूडेंट्स अगले आलेख को देखते हैं। पेज संख्या आठ से इसको लिया गया है, जीएस टू पॉलिटी के साथ में इसको हम लोग जोड़ते हैं। जंक इनएफिशिएंसी, ये जो आलेख है, ये जो वर्तमान में स्क्रैपेज पॉलिसी आया है वाहनों का, उसके संदर्भ में है और बड़े अच्छे सारे बिंदु हैं इसके अंदर में। आइए जरा देखना शुरू करते हैं इसको। देखिए, हाल ही में केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्री ने लोकसभा में वाहन स्क्रैपिंग नीति की घोषणा की है। इस नीति को केंद्रीय बजट 2021-22 में पहली बार घोषित किया गया था और इस नीति के अंतर्गत 20 साल से अधिक पुराने इक्यावन लाख और 15 साल से अधिक पुराने 34 लाख हल्के मोटर व्हीकल को शामिल किया गया है। अब ये जरा आंकड़ा रटना नहीं है आपको, बस थोड़ा सा यहाँ पर थोड़ी देर के लिए इस आंकड़े पर ज्यादा ध्यान रखना आप लोग। 20 साल पुराने वाहन, 15 साल पुराने वाहन। अब जरा आगे देखते हैं इसको, इसका हम इस्तेमाल करेंगे अभी। तो अब यहाँ पर है क्या चीज, जैसे जैसे वाहन पुराना होता है उसकी क्षमता वैसे वैसे घटती जाती है।
अब इस नीति के माध्यम से यह बोला गया है कि अगर वाहन का पुनः पंजीकरण कराने के लिए लोग जाएँगे तो 15 वर्ष से अधिक जो पुराने वाणिज्यिक वाहन है और जो 20 वर्ष से अधिक पुराने वाहन है, उन्हें फिटनेस टेस्ट पास करना होगा कि जो वाहन है वो सड़क पर चलाए जाने योग्य है या नहीं है। उसकी जो ईंधन की दक्षता है वो ठीक है या नहीं है, जो ईंधन उसमें जलेगा उसके इंजन के अंदर में, वो ठीक से उस ईंधन को जला भी पाएगा कि नहीं जला पाएगा उसका इंजन, कि पता लगा उससे बहुत अधिक धुआँ निकल रहा है और ऐसे में जो प्रदूषण है वो बहुत अधिक फैलेगा। इसके अतिरिक्त अगर वाहन बहुत पुराना है तो वो सड़क पर चलते हुए अगर उसमें कोई समस्या आ जाती है तो अन्य वाहनों के लिए, अन्य लोगों के लिए खतरा तो नहीं बन जाएगा। तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए फिटनेस टेस्ट अनिवार्य कर दिया गया। इसके अतिरिक्त राज्य सरकारों को यह सलाह दी गई है कि आप लोग एक काम करो, जो निजी वाहन है 25 परसेंट तक और जो व्यावसायिक वाहन है 15 परसेंट तक रोड टैक्स में उनको छूट प्रदान करो। नए वाहनों के संदर्भ में जो है ये बात कही जा रही है ताकि लोग थोड़ा प्रोत्साहित हों कि वो नए वाहन खरीदें। और इससे क्या होगा, जो ऑटोमोबाइल सेगमेंट है हमारा, जो कि एक बहुत बड़ा सेगमेंट है भारतीय अर्थव्यवस्था के अंदर में, ध्यान रखिएगा आप लोग, क्योंकि ऑटोमोबाइल सेगमेंट के अंदर में पहियों का निर्माण हो रहा है, इंजन का निर्माण हो रहा है, लोहा, इस्पात, इनकी बहुत अधिक खपत होती है। तो ये एक बहुत बड़ा सेगमेंट हो जाता है और अगर इस सेगमेंट में गिरावट आती है तो वो कहीं से भी भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा नहीं कहा जा सकता है। ये बात आप लोग अच्छे से ध्यान रखिएगा। तो इसीलिए ये जो सारी कवायद दिखाई पड़ती है वो एक हद तक ऑटोमोबाइल सेगमेंट में जो मंदी दिखाई पड़ रही है इसको मंदी से निकालने में मददगार भी हो सकती है। अभी बिंदुवार आप देखेंगे चीजें आपको और स्पष्ट होंगी। आइए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर ये कहते हैं लेखक कि अगर किसी ने अपने वाहन को स्क्रैप किया है तो अगर वो स्क्रैपिंग सर्टिफिकेट को दिखाता है तो नई गाड़ी लेने पर पांच परसेंट तक की उसको छूट का प्रावधान किया जाए। पंद्रह वर्ष या इससे जो पुराने वाहन हैं उनके पुनः पंजीकरण पर अधिक शुल्क लिया जाए। तो अब अगर अधिक शुल्क देना पड़ेगा पुनः पंजीकरण पर, रजिस्ट्रेशन के ऊपर में, तो वाहन मालिक ये सोचेगा ना कि यार नया वाहन खरीद लेते हैं, छूट मिल रही है, सरकार रोड टैक्स पर छूट दे रही है, वाहन निर्माता करीब पांच परसेंट तक और छूट दे रहा है, तो फिर पुनः रजिस्ट्रेशन क्यों कराना है, और गाड़ी नहीं आ जाएगी तो मेंटेनेंस पर जो खर्चा होता है वो खर्चा भी क्या होगा, घट जाएगा, ये तो और अच्छा हो जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर देख रहे हैं कि पुराने वाहनों के प्रयोग को हतोत्साहित करने के कई सारे प्रयास यहाँ पर दिखाई पड़ते हैं। जरा आगे भी देखते हैं, बड़े रोचक तथ्य हैं यहाँ पर।
अब इसमें लाभ क्या होगा? देखिए, अगर स्क्रैप करेंगे वाहनों को तो स्क्रैप यार्ड बनाने पड़ेंगे जहाँ पर इन वाहनों को स्क्रैप किया जाएगा। तो अब स्क्रैप करने का जो काम है वो बहुत बड़ा काम होता है और ऐसे में भारत को निवेश भी प्राप्त होगा। इसके अतिरिक्त अब यहाँ पर क्या होगा कि जो लोग हैं, इन लोगों को रोज़गार भी प्राप्त होगा जो यहाँ पर काम करेंगे इन सेंटर्स पर, इन स्क्रैप यार्ड्स के अंदर में। इसके अतिरिक्त जब पुराने वाहन सड़कों से हटेंगे तो निश्चित रूप से सड़कों पर जो वाहन चल रहे होंगे वो अच्छे वाहन होंगे। कम से कम वाहनों के अंदर में जो तकनीकी दिक्कतें होती हैं उनकी वजह से जो दुर्घटनाएँ होती हैं वो दुर्घटनाएँ तो कम होंगी कम से कम। तो वाहनों की जो सुरक्षा है, सड़क पर जो सुरक्षा है वो अच्छी हो जाएगी। इसके अलावा अगले बिंदु की तरफ़ चलते हैं। भारी और मध्यम जो वाणिज्यिक वाहनों की बिक्री है वो बिक्री क्या होगी? बढ़ेगी। जो मैं अभी आपको बता रहा था कि पुराने वाहनों के जब प्रयोग कम होगा तो नए वाहन तो लोग खरीदेंगे फिर। इसके अतिरिक्त जब ऑटोमोबाइल सेगमेंट आगे बढ़ेगा तो सरकार का जो जीएसटी संग्रह है वो संग्रह भी तो क्या होगा? बढ़ेगा, सरकार को भी लाभ होगा। जब नई गाड़ी होगी, नया वाहन होगा तो ईंधन की दक्षता में भी वृद्धि होगी, कम ईंधन में अधिक दूर तक जाएगा। पुराना वाहन है वो अधिक ईंधन की खपत करता है, तो ये भी एक अच्छा बिंदु है। इसके अलावा प्रदूषण क्या होगा? वो कम होगा। पुराने वाहनों में अधिक प्रदूषण होता है। आप लोगों ने सड़कों पर देखा होगा जब पुरानी गाड़ियाँ कई बारी होती हैं, जितना धुआँ कर रही होती हैं, अगर आप कहीं उनके पीछे चल रहे हैं तो जानलेवा साबित होता हुआ दिखाई पड़ता है। तो ये सब लाभ है यहाँ पर। आइए स्टूडेंट्स, हम लोग देखते हैं अगले विषय को। पेज संख्या 9 से इसको लिया गया है, जीएस वन सोशल इश्यूज के साथ में इसको हम लोग जोड़ते हैं। How to treat unpaid work, बहुत अच्छा विषय है, हमारे घरों से संबंधित है और इसको पढ़ने के बाद में कम से कम मम्मी के प्रति जो सम्मान है वो सम्मान और बढ़ जाएगा। आइए देखते हैं जरा इसको। देखिए, संदर्भ यहाँ पर क्या है? अवैतनिक कार्य के प्रति उचित नजरिया अपनाने की आवश्यकता है। हम अक्सर इस बात को देखते हैं कि कार्यस्थलों पर भी महिलाओं को समान कार्य के लिए कम वेतन मिलता है, कि पुरुष और महिला अगर समान कार्य कर रहे हैं तो महिला को कम वेतन दिखता है। इसके अतिरिक्त महिलाएँ जो घरेलू कार्य करती हैं उसके लिए उन्हें कोई वेतन प्राप्त नहीं होता। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर लेखक आ, हमारे सामने इस बात को लेकर के आते हैं कि जो वृद्ध महिलाएँ हैं, खास तौर पर जिनकी उम्र 60 साल से अधिक है, अगर उनको हम पेंशन उपलब्ध कराएँ तो उनका जीवन बेहतर हो सकता है और ये एक किस्म से सम्मान होगा उनके उन घरेलू कार्यों का जो उन्होंने किए हैं अपने जीवन में। लेकिन यहाँ पर एक समस्या है।
समस्या यह है कि पेंशन का उत्तरदायित्व तो अधिक होगा और मैं आपको यहाँ पर यह बात याद दिलाना चाहूँगा कि वृद्धावस्था पेंशन जैसी योजनाएँ हैं, लेकिन घरेलू महिलाओं के प्रति अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। अब यहाँ पर एक बिंदु हमारे सामने आता है कि सरकार यहाँ पर क्या कुछ कर सकती है। जैसे अगर खाना पकाने का बेहतर ईंधन मुहैया करवाया जाए तो उत्पादक समय बढ़ेगा। अब इसको आप लोग जोड़ दीजिए प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के साथ में कि उज्ज्वला योजना के माध्यम से महिलाएँ एलपीजी पर खाना जब पका लेंगी तो जो ईंधन को ढूँढने का समय होता है, लकड़ी को ढूँढने का समय, वो कम हो गया। फिर जब वो खाना बनाती हैं बायोमास को जला करके, लकड़ियों वगैरह को जला करके, तो उसमें अधिक वक्त लगता है खाना बनाने में, तो वो समय बच जाएगा, महिलाओं का स्वास्थ्य अच्छा रहता है। तो निश्चित रूप से अगर इस कदम को हम देखें तो यहाँ पर सरकार काम कर रही है, उज्ज्वला योजना को आप यहाँ पर जोड़ेंगे। लेकिन उज्ज्वला योजना में कुछ चुनौतियाँ भी हैं, जैसे कि एलपीजी के जो दाम बढ़े हैं अभी हाल फिलहाल में, उसकी वजह से ये सामने आया है कि उज्ज्वला योजना के अंदर में एलपीजी की जो खपत है वो घट रही है। इस संदर्भ में हम लोग चर्चा कर चुके हैं पिछले सत्रों के अंदर में। तो इन सब चुनौतियों को भी साथ में देखने की आवश्यकता है। इसके अलावा बेहतर बुनियादी सुविधाएँ उपलब्ध कराई जाए महिलाओं को, बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएँ। इसके अलावा एक बड़ा अच्छा बिंदु है यहाँ पर, पुरुषों को गृह कार्य का प्रशिक्षण दिया जाए कि स्टूडेंट्स, महिलाएँ ही घर के काम क्यों करेंगी, घर तो दोनों का है, तो पुरुष और महिला दोनों मिलकर घर को चलाए ना। और मैं आपको एक बड़ा अच्छा उदाहरण यहाँ पर देना चाहूँगा कि कई सारे विज्ञापन आप लोग देखिए टेलीविजन के ऊपर में, तो वहाँ पर एक माँ अपने बच्चे से यह कहती हुई दिखाई पड़ती है कि बहन ही कपड़े क्यों धुलेगी, तुम कपड़े धुलना या खाना बनाना क्यों नहीं सीख रहे हो। अच्छी बात है, यह लैंगिक समानता की तरफ लेकर के जाता है। आइए और आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर यहाँ पर हमारे सामने मुद्दा आता है कि अवैतनिक कार्य और अर्थव्यवस्था। देखिए, जो सकल घरेलू उत्पाद है, महिलाएँ जो घरों के अंदर में उत्पादक कार्य करती हैं, खाना बनाती हैं, अन्य कार्य करती हैं, तो वो भी तो एक किस्म के उत्पादन की गतिविधियाँ ही हैं। तो अब उन चीजों को अर्थव्यवस्था के अंदर में जोड़ा नहीं जाता है। तो यहाँ पर हमारे सामने यह विचार रखा गया कि घरेलू कार्य को अर्थव्यवस्था के एक क्षेत्र के रूप में रखना चाहिए, इस संदर्भ में प्रयास होने चाहिए। हालाँकि इतना आसान नहीं होगा, लेकिन प्रयास तो होने चाहिए। इसके अतिरिक्त निजी क्षेत्र के जो श्रमिक होते हैं, जो अलग-अलग निजी क्षेत्र की कंपनियों में काम कर रहे होते हैं, तो इन लोगों को जो दिक्कतें आती हैं, भौतिक समस्याएँ हो सकती हैं, भावनात्मक समस्याएँ होती हैं, तो इनकी देखभाल कौन करता है? इनकी देखभाल कोई ना कोई घर के अंदर महिला ही कर रही होती है। तो ऐसे में इन श्रमिकों की जो उत्पादकता में वृद्धि होती है वो एक महिला की वजह से हो रही होती है।
तो अब इसमें होता क्या है, निजी क्षेत्र का जो खर्च होता है वो खर्च क्या होता है, घटता है इन कंपनियों का। तो निश्चित रूप से महिलाओं को इस संदर्भ में कुछ ना कुछ कंपनसेशन तो मिलना चाहिए। अब ये किस तरह से मिलेगा, कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के माध्यम से मिलेगा या किसी अन्य माध्यम से मिलेगा, वो रास्ता तलाशना पड़ेगा। ये एक विचार है, लेकिन बड़ा शानदार विचार है ये। आगे देखते हैं कि अगर घर में कोई बीमार हो गया, बच्चा बीमार हो गया, तो मम्मी उसकी देखभाल कर रही हैं, पिताजी बीमार हो गए, माँ देखभाल कर रही है। और हम लोग अक्सर देखते हैं कि जब माँ बीमार होती है तो अब बहुत खुशनसीब होती है वो माँ जिसकी देखभाल घर में हो रही होती है। नहीं तो हम लोगों ने तो यह देखा है कि माँ तो बीमार ही नहीं होती है। तो अब यहाँ पर है क्या चीज कि जो राज्य का खर्च है स्वास्थ्य देखभाल के ऊपर में, इन महिलाओं की वजह से वो खर्च भी कम होता है। तो निश्चित रूप से हमें कुछ ना कुछ बेहतर तो करना पड़ेगा महिलाओं के लिए। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर यह विचार हमारे सामने आता है कि मैक्रो इकोनॉमिक्स जो है ये पुरुष केंद्रित दिखाई पड़ता है और यहाँ पर जो लैंगिक न्याय है इसको प्रमुख स्थान मिलना चाहिए। अर्थशास्त्र का जो दायरा है वो दायरा अब बढ़ाने का वक्त आ चुका है और हमें महिलाओं को भी यहाँ पर एक उचित स्थान देने की आवश्यकता है। आइए आगे बढ़ते हैं। आगे देखते हैं सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा की दृष्टि से कुछ महत्वपूर्ण समाचारों को। स्टूडेंट्स, हमारा जो पहला समाचार है यहाँ पर पेज संख्या एक और दस से इसको लिया गया है। जीएस हम लोग प्रीलिम्स के साथ में इसको कनेक्ट कर ही रहे हैं। Myanmar border shut amid strains over refugee crisis. यहाँ पर केंद्र और जो भारत के राज्य हैं इनके संदर्भ में भी कुछ तनाव देखने को हमें मिला है। अब आइए देखते हैं जरा यहाँ पर कौन-कौन से विषय जुड़े हुए हैं। सबसे पहले आप लोग म्यांमार और भारत की सीमा को देखिए तो हमारा अरुणाचल प्रदेश, इसके अलावा जो हमारा मणिपुर का क्षेत्र है, इसके अलावा जो हमारा मिजोरम वाला क्षेत्र है, नागालैंड का जो हमारा क्षेत्र है, ये क्षेत्र हमारा जुड़ा हुआ हमको दिखाई पड़ता है किसके साथ में, म्यांमार के साथ में सीमा को बनाता हुआ दिखाई पड़ रहा है। अब देखिए, भारत और म्यांमार के सीमावर्ती क्षेत्रों की अगर हम बात करें तो लोग आसानी से आ जा सकते हैं। इसके अतिरिक्त जो वैवाहिक संबंध वगैरह हैं यहाँ पर सीमावर्ती क्षेत्रों में, वो भी हैं। जी हाँ, तो अब ये सारी चीजें जब हैं और म्यांमार के अंदर में तख्ता पलट हुआ है, ये आप लोग जानते हैं। वहाँ पर वहाँ की सेना जो प्रदर्शनकारी लोग हैं उन पर अत्याचार करती हुई दिखाई पड़ती है। तो अब वहाँ से कई सारे लोग भाग करके भारत आ जाते हैं। पीछे दिनों हमने देखा भी था इस घटना को, कई सारे प्रदर्शनकारी भारत में शरण के चक्कर में आ गए थे। इसके अतिरिक्त अगर हम रोहिंग्याओं की बात करें तो रोहिंग्या शरणार्थी संकट पहले से चला ही आ रहा है। तो यहाँ पर गृह मंत्रालय ने एक मुद्दा उठाया गृह मंत्रालय ने यहाँ पर यह कहा कि देखिए, भारत में कोई भी राज्य किसी विदेशी को शरणार्थी का दर्जा नहीं दे सकता है। और गृह मंत्रालय ने इस बात को भी स्पष्ट किया कि भारत संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी कन्वेंशन 1951 और इससे संबंधित प्रोटोकॉल 1967 का हस्ताक्षरकर्ता देश नहीं है। तो अगर म्यांमार के शरणार्थियों के संबंध में कोई भी निर्णय होगा तो वो केंद्र सरकार लेगी, ना कि राज्य लेंगे। तो बॉर्डर को बंद करने का निर्णय किया गया यहाँ पर। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला समाचार, Philippines accuses China of incursion in disputed sea. दक्षिणी चीन सागर हम लोग एक बहुत लंबे समय से देखते हुए चले आ रहे हैं कि चीन ने यहाँ पर अपने पड़ोसी देशों को परेशान करके रखा हुआ है। यहाँ पर एक जगह है विटसन रीफ, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अब ये जो विटसन रीफ है, यहाँ पर करीब 200 के आसपास चीन के जहाजों को देखा गया और फिलीपींस ने कहा कि इन जहाजों को कहा तो गया मछली पकड़ने वाले हैं, लेकिन चीन की सेना के लोग यहाँ पर देखे गए हैं और फिलीपींस ने अपनी चिंताएँ यहाँ पर दर्ज करवाई हैं। तो आइए विटसन रीफ को एक तो आप लोग याद रखेंगे और जरा दक्षिणी चीन सागर को हम लोग देख लेते हैं। आप अगर इस मानचित्र को ध्यान से देखें तो ये जो यहाँ पर लाल रंग की जो रेखाएँ हैं, इसको हम लोग जो है इस क्षेत्र को, इस रेखा को नाइन डैश लाइन कहते हैं, चीन कहता है बेसिकली इसको। और यहाँ पर जो नीली रेखाएँ आपको दिख रही हैं, ये 200 नॉटिकल माइल का क्षेत्र है, जो कि यूएन क्लॉज के मुताबिक किसी भी देश का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है, ई ई जेड होता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं फिलीपींस का एक बड़ा क्षेत्र यहाँ पर आता है। यहाँ पर हम देख सकते हैं ब्रुनेई का क्षेत्र आ रहा है, मलेशिया का क्षेत्र आ रहा है, वियतनाम का क्षेत्र आ रहा है और चीन कह रहा है कि ये सब हमारा। अब चीन क्यों पड़ा हुआ है दक्षिणी चीन सागर के पीछे? क्योंकि यहाँ पर यह क्षेत्र बहुत समृद्ध है खनिजों की दृष्टि से, तेल और गैस की अपार संभावनाएँ हैं। इसके अतिरिक्त दुनिया के प्रमुख व्यापारिक रास्तों में से एक है। इसलिए चीन दक्षिणी चीन सागर पर अपना दबदबा स्थापित करना चाहता है। अब आप लोगों के लिए काम निकालते हैं जरा। हम लोग पिछले कई सत्रों में चर्चा कर चुके हैं यूएन क्लॉज के बारे में, ईईजेड के बारे में। तो अब ये आपकी नैतिक ज़िम्मेदारी हो जाती है कि आप फटाफट देखो ईईजेड को, यूएन क्लॉज को, इस संस्था के बारे में। देखिए स्टूडेंट्स, जब ऐसे ही बिंदु से बिंदु को मिलाते हुए चलेंगे, तभी डॉट्स कनेक्ट होंगी, एग्ज़ाम के अंदर बढ़िया परफॉर्म करोगे। अब आगे देखो जरा, यहाँ पर कई सारे द्वीप हैं जो कि विवादित हैं, इनसे भी प्रश्न निकल चुके हैं। जैसे प्रासली आइलैंड है, स्प्राटली आइलैंड है, स्कॉर्ब्रो आइलैंड है। तो ये सारे के सारे क्षेत्र हैं जो कि विवादित द्वीप हैं यहाँ पर। तो ये पूरा का पूरा मसला है जो कि मैंने आपको यहाँ पर बताया। हालाँकि बड़ा पुराना हो गया है, बट फिर भी गाहे बगाहे चर्चा में रहता है, तो आप लोग ध्यान भी रखें। इसके बाद पेज संख्या 10 पर चलते हैं और barter continues in the Andhra hamlet, ये जो है क्षेत्र एक जनजाति है यहाँ पर छत्तीसगढ़ के अंदर में, और जनजाति है मुरिया जनजाति, और इसके जो लोग हैं ये मुख्य रूप से छत्तीसगढ़ में निवास करते हैं, लेकिन जो आसपास के क्षेत्र हैं वहाँ पर ये अपने जो वन्य उत्पाद हैं उनको बेचते हैं। तो यहाँ पर ये जो जनजातीय लोग हैं, ये जो वन्य उत्पाद हैं, खास तौर पर महुआ के फूल, इनको ये जो है बेचते हैं और इसके माध्यम से एक किस्म की शराब का उत्पादन किया जाता है जो कि जनजातीय लोगों में जो है उसको पीने का एक चलन है और वो एक पारंपरिक रूप से जो है जुड़ी हुई चीज है। यहाँ पर यहाँ पर एक बड़ा अच्छा मुद्दा हमारे सामने आता है कि जब ये जनजातीय लोग, मुरिया जनजाति के लोग अपने उत्पादों को लेकर बाजार में पहुँचते हैं तो इनको क्या चाहिए होता है? सामान्य जो घरेलू वस्तुएँ हैं, इसके अलावा जो नमक हो गया, आटा वगैरह हो गया, दाल वगैरह हो गई, ये इनको चाहिए होता है। उसके लिए ये आते हैं, इस अपने वस्तु को देते हैं बिचौलियों को। अब जो बिचौलिया होता है ये इनकी वस्तुओं के दाम तय करता है और ये बिचौलिए इनको जो है इनकी वस्तु के संदर्भ में जो इनको नमक या आटा, चावल या दाल जो भी चाहिए होता है वो उपलब्ध कराते हैं। अब यहाँ पर आप जरा समझो, अगर बिचौलिया है तो ये अपना लाभ भी तो देखेगा, और ऐसे में क्या हमारे जनजातीय लोगों को उनकी वस्तुओं की एक अच्छी कीमत मिल पाएगी? जवाब है जी नहीं। अगर हम अपने इन जनजातीय लोगों को ट्राइफेड जैसी संस्थाओं के माध्यम से इलेक्ट्रॉनिक नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट से जोड़ सकें तो हमारे इन जनजातीय लोगों को उनकी वस्तुओं की अच्छी कीमत नहीं मिल पाएगी? बिल्कुल मिल पाएगी, और ऐसे में उनका जो जीवन का स्तर है वो और बेहतर हो जाएगा। तो हमें इन विषयों को संदर्भित करने की जरूरत है। आइए आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं प्रारंभिक परीक्षा अभ्यास प्रश्नों को, और पहला प्रश्न है, भारत म्यांमार सीमा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, नागालैंड म्यांमार के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है। दूसरा है, भारत और म्यांमार के मध्य मुक्त आवाजाही व्यवस्था नामक एक व्यवस्था है जो दोनों तरफ के स्थानीय लोगों को दूसरी तरफ 16 किलोमीटर तक अंदर जाने और 14 दिनों तक रहने की अनुमति देती है। इस सरंध्र, बाढ़ रहित और दुर्गम सीमा की सुरक्षा की जिम्मेदारी बीएसएफ के पास है।
तो स्टूडेंट्स, मैंने इस समाचार के बारे में आपको बताया है। अब एक बार इसका अध्ययन आप स्वयं से करेंगे तो आपको इन सब सवालों के जवाब मिल जाएँगे और जवाब ज़रूर दीजिएगा। विकल्प देखते हैं। सही कथन आपको बताने हैं, केवल एक और दो, केवल दो, केवल एक और तीन, एक, दो और तीन। अगला प्रश्न देखेंगे। प्रश्न है, भारत में संकटासन्न लाल चंदन वृक्ष कहाँ पाए जाते हैं? पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट, उत्तर पूर्व पहाड़ियाँ और मध्य भारत। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है या है? कथन एक है, हाल ही में चर्चा में रही विटसन शैल भित्ति दक्षिणी चीन सागर में है। मैंने अभी बात की थी इससे। इसके बाद अगला कथन है, यह पैरासेल द्वीप समूह को लेकर जारी समुद्री विवाद का एक भाग है। तो केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। इसका जवाब देने का आप लोग प्रयास करेंगे। आगे बढ़ते हैं। मुरिया जनजाति किस राज्य की मूल निवासी है? कर्नाटक, मेघालय, उड़ीसा, छत्तीसगढ़। अगला प्रश्न है, पर्यावरण में मुक्त होने वाले माइक्रोबीड्स या माइक्रोप्लास्टिक को लेकर चिंता क्यों व्याप्त है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए है, इन्हें समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र के लिए हानिकारक माना जाता है। बी है, इन्हें बच्चों में त्वचा कैंसर का कारण माना जाता है। सी है, सिंचित खेतों में फसली पौधों द्वारा अवशोषित किए जाने के लिए इनका आकार पर्याप्त छोटा है। डी है, प्रायः खाद्य मिलावट के रूप में इनका उपयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं और अगला जो मुद्दा है वो है मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न। वर्तमान वाहन स्क्रैपिंग नीति का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। 250 शब्द 15 अंक। तो इसको हम लोग देखते हैं। सबसे पहले आप लोग भूमिका की बात करेंगे, वाहन स्क्रैपिंग नीति का परिचय दे देंगे, इसके जो प्रमुख बिंदु हैं उनको बताएँगे, इस नीति का महत्व, तो इसके जो गुण और दोष हैं उनकी चर्चा करेंगे और फिर ये सफल कैसे हो सकती है इसको बताते हुए इसका हम निष्कर्ष लिख देंगे तो एक अच्छा सा उत्तर बन जाएगा। लिखने का प्रयास करेंगे आप लोग। अगला मुद्दा है हमारे सामने, ईरान परमाणु समझौते को किस प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी द्वारा बचाया जा सकता है? 150 शब्द 10 अंक। आइए देखते हैं संरचना को इसको। तो सबसे पहले तो ईरान परमाणु समझौते का परिचय दीजिए आप लोग। जेसीपीओए और एनपीटी को भी जोड़ देंगे तो और अच्छा। फिर इसके बाद में इस समझौते का महत्व क्या है, क्षेत्रीय शांति के संदर्भ में इसको बताएँगे आप लोग। फिर इसमें IAEA की जो भूमिका है उसको बता देंगे और फिर इस संस्था के द्वारा जो प्रयास किए जा रहे हैं इनको बताएँगे और फिर भारतीय मॉडल जो मैंने आपको समझाया था उससे जोड़ करके इसका निष्कर्ष आप लिख सकते हैं। स्टूडेंट्स, मैं आशा करता हूं आज का सत्र आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसके अतिरिक्त चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर देंगे तो सारे नोटिफिकेशंस आपको समय से मिल जाएंगे। आज के सत्र को देखने के लिए आप सभी लोगों का शुक्रिया।